होली के दिन दबंगों ने दलिती युवक पर किया जानलेवा हमला कानपुर के चकेरी थाना शेत्र की चोकी जाजमों इलाके के गौशाला में बीती रातरी नशे में धुद दबंगों ने बिना किसी बाद विवाद के पंकज वालमी की नाम के युवक को जाती सूचक गालियां देते हुए उस पर धारदार हतियारों से हमला कर दिया हमले में युव के कई जगा चोटे आई हैं आसपास खले लोगों ने पंकज वालमीकी को दबंगों के चंगुल से छुडाने का प्रयास किया तो दबंगों ने भीच बचाओ कराने आये लोगों के साथ भी मार पीट करने पर उतारू हो गए वहीं सूचना पर पहुँची पुलिस को देख दबंग पंकज वालमीकी को उसकी जाती के आधार पर गालियां वा धमकियां देते हुए भाग निकले वहीं अभी भी आरूफी पुलिस की गिरफ्त से दूर हैं हाँ मार रहते हैं अच्छा पखल दिया तुमको पकड़े मारे लगना और तुमने क्या का कि यह क्यों मार रहे हुए प्यावा गलती मेरी बताओ तो देश प्रदेश की हर छोड़ी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल RTI News 24 और पेल आइकन दबाना ना भूरें जिससे हर खबर आप तक पहुचा सके हम सबसे पहले